वन अधिकार क्षेत्र मंच ने वन अधिकार क्षेत्र के मामलों को जल्द सुलझाने की मांग उठाई है। वन अधिकार क्षेत्र मंच ने शिमला में पत्रकार वार्ता में प्रदेश सरकार से मांग की है कि किन्नौर और लाहौल स्पीति के लोगों को वन अधिकार कानून के तहत जमीन उपलब्ध कराई जाए, ताकि इन जिलों में रहने वाले लोग अपनी आजीविका आसानी से कमा सकें। वन अधिकार क्षेत्र मंच के अध्यक्ष जिया लाल नेगी ने बताया कि अकेले लाहौल स्पीति में अभी तक तीन हजार से ज़्यादा लोगों ने वन भूमि के लिए आवेदन दिए हैं, जबकि किन्नौर में सत्ताईस सौ वन क्षेत्राधिकार के मामले लंबित हैं, जिनमें से एक भी मामला सुलझ नहीं पाया है। उन्होंने सरकारी अधिकारियों पर वन अधिकार कानून के तहत जमीन न देने का आरोप लगाया है। कोर्ट के आदेशों के बावजूद भी किन्नौर में मामलों का निपटारा नहीं किया जा रहा है।
में जैसे समस्या हमारी जो वन अधिकार अधिनियम के इम्प्लीमेंटेशन की है, जो ये लागू तो हो चुका है, पर इसका जो इम्प्लीमेंटेशन है वो प्रॉपर नहीं हो रहा है। ये इस वजह से नहीं हो रहा है कि इसमें जो एक्ट के हिसाब से जो है कोई काम नहीं कर रहा है, चाहे उसमें सब डिवीज़न लेवल पे कहें, चाहे नीचे लेवल से ऊपर लेवल तक जो है, चाहे शिमला से लेके किन्नौर तक कोई भी अधिकारी है इसको ना ढंग से पढ़ रहा है, एक्ट के हिसाब से कोई काम नहीं कर रहा है। इसमें अपने तरफ से जो है बहुत सारे राइडर्स लगाए जा रहे हैं। जैसे आप लोगों को अभी हमने बताया था कि आप लोग तो फॉरेस्ट विलेज में नहीं रहते हैं, आप लोग रेवेन्यू विलेज में रहते हैं। ये कोई तर्क नहीं है, एक्ट में कहीं नहीं लिखा है कि जो रेवेन्यू विलेज में रहता है उसको इस एक्ट का ये मतलब फ़ायदा नहीं मिलेगा। और जहाँ तक ये एक अभी आपको मैंने जैसे कहा था कि आप हमारे यहाँ तो सेटलमेंट हो गया है, हमें वन अधिकार अधिनियम की ज़रूरत नहीं है, जबकि उसके टाइम टू टाइम जो है सेंट्रल गवर्नमेंट के बिल्कुल क्लियर कट इसमें जो है क्लेरिफिकेशंस आए हैं। जब भी स्टेट गवर्नमेंट ने मांगा है, सेंट्रल गवर्नमेंट का ये एक्ट बिल्कुल क्लियर है कि इसमें हमारे को ये हक मिलता है, परंतु जो है इसमें बीच में जो है अपने आप से जो है ये लोग एक कुछ ना कुछ इसमें अड़ंगा लगाते रहते हैं।
जियालाल नेगी ने बताया कि किन्नौर जिला में वन विभाग ने नौ मामलों में बेदखली के भी नोटिस जारी किए हैं, लेकिन कानून के मुताबिक ऐसा नहीं किया जा सकता। वन अधिकार कानून के नाम से प्रचलित अनुसूचित जनजाति और अन्य परंपरागत वन निवासी कानून 2006 15 दिसंबर 2006 को ये कानून अपने मौजूदा स्वरूप में लोकसभा में भी पारित हुआ था, लेकिन अधिकारी फिर भी कानून के नियमों की अवहेलना कर रहे हैं। मंच ने सरकार से इन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करने की मांग की है और जिला के लोगों को वन अधिकार कानून के तहत जमीन उपलब्ध कराने की मांग भी की है। शिमला से योगराज शर्मा की रिपोर्ट।